the sum of the numerator and denominator of a fraction is 12 if the denominator is increased by 3 the fraction becomes 1 upon 2 find the fraction तो मैं find कर नहीं है वो fraction तो मालना कि जो fraction है अपनी fraction में जो numerator है और जो denominator है वो है x upon y यह अपनी fraction है x अपना numerator और denominator क्या है y अब इनका sum दिया हुआ है यानि numerator x और denominator y इन दोनों को add करेंगे इनका sum करेंगे तो कितना आएगा 12 यह अपनी first equation है यहां से हम लोग चाहें तो x की जो value है वो भी find कर सकते हैं जैसे x equal to हम लोग लिख सकते हैं 12 यह plus y है तो minus y हो जाएगा इस तरीके से हम लोग अपनी first equation बना सकते हैं चाहें तो y की value भी यहां से find कर सकते हैं तो इस तरीके से हमने first equation बनाई आगे है if the denominator is increased by 3 यानि अपना जो numerator है उसमें कुछ भी नहीं करना वो ऐसे कैसे है जो denominator है y y में क्या करना है इसको increase करना है कितना 3 यह 2 इधर multiply होगा तो 2x और y प्लस 3 इधर 1 से multiply होगा तो y प्लस 3 हो जाएगा तो यहां पर जो 2 है वो 2 ऐसे कैसे लिखेंगे x की जिगे क्या लिखेंगे 12 माइनस y यहां पर ज़्यादा easy होता यदि हम लोग y की value find करते तो x की जिगे पर भी लिख सकते है ऐसे भी हो जाएगा लेकिन y ज्यादा easy रहता तो आप लोग y की according भी करके देखिएगा आगे है y प्लस 3 तो यह जो 2 है multiply हो जाएगा 12 बे 2 जाए 24 माइनस यह 2 y से multiply होगा तो 2y इक्वल 2 y प्लस 3 यहाँ से हम लोग करेंगे 24 यह प्लस 3 है तो minus 3 हो जाएगा यह 2y minus में है transpose होगा तो plus में आजाएगा 2y और इधर y अपनी जिगर पे है तो यह प्लस y अपनी जिगर पे है तो 24 minus 3 तो इधर होगा 21 और यह 2y और y कितना होगा 3y अब 3 आजाएगा divide में तो 21 upon 3 तो y की value कितनी आजाएगी 3 7 जा 21 तो y equal to आजाएगा अपने पास 7 तो यह है y की value हमें find क्या करना है x भी find करना है तो x equal to क्या है अपना 12 minus y y कितना है 7 तो x equal to अपने पास आजाएगा कितना 5 तो यह x भी आगया तो अपनी जो fraction है fraction कहती x upon y यानि 5 upon 7 यह वो fraction है 5 upon 7 इसे check कर सकते है x कीज़े कितना लिखेंगे 5 y plus 3 यानि 7 plus 3 10 हुझेगा तो इसको solve करेंगे तो 5 जा 5, 5 जा 10, 1 upon 2 आगया यहाँ पे 1 upon 2 है तो इस तरीके हम लोग check कर सकते हैं उमीद है वीडियो समझा गया होगा तो लाइक जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलेंगे नेक्ट वीडियो में थैंक यू